हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे, YouTube channel physics point academy पर स्वागत है। लास्ट क्लास में हमने नाभिक की बंधन ऊर्जा, बाइंडिंग एनर्जी ऑफ न्यूक्लियॉन के बारे में हमने डिस्कस किया था, जिसमें हमने बताया था कि किसी भी नाभिक को उसके घटक न्यूक्लियनों में विभक्त करने के लिए जो आवश्यक ऊर्जा जो है वही उसकी बंधन ऊर्जा कहलाती है। उसके बाद में हमने बताया था, ये और नहीं है, ये एक्सप्लेनेशन है कि कैसे किसी नाभिक की बंधन ऊर्जा निकालते हैं। उसमें हमने बताया था आपको कि जो फाइनल जो ऊर्जा थी, बंधन ऊर्जा जो होती है, वो किसी भी नाभिक के द्रव्यमान क्षति ऊर्जा के द्रव्यमान क्षति के तुल्य ऊर्जा के बराबर होती है। उसके बाद में हमने ये फॉर्मूला फाइंड आउट किया था कि किसी भी नाभिक की बंधन ऊर्जा को हम कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। उसके बाद में हमने आपको बताया था कि किसी भी नाभिक का द्रव्यमान संख्या बढ़ने के साथ साथ उसकी बंधन ऊर्जा का मान भी बढ़ता है। उसके बाद में हमने बताया था कि नाभिक के जो स्थायित्व का जो मापन है वो प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा की सहायता से किया जाता है और प्रति न्यूक्लियॉन जो बंधन ऊर्जा का जो मान है वो इस प्रकार से दिया जाता है, बी बार बराबर बी बाई ए। इसको औसत बंधन ऊर्जा भी कह सकते हैं। यहाँ पे बी क्या है, total binding energy of nucleus, और ए है Mass number या द्रव्यमान संख्या है। उसके बाद में हमने बताया था आपको कि किसी भी नाभिक की जो प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा का मान जितना अधिक होगा, नाभिक का स्थायित्व क्या होगा, उतना ही अधिक होगा। मतलब Binding energy per nucleon जितना अधिक होगा, स्टेबिलिटी भी क्या होगी, उतनी अधिक होगी। उसके लिए हमने आवर्त सारणी में जितने भी तत्व हैं सभी की बंधन ऊर्जा निकाली और उसके बीच में एक ग्राफ खींचा। सभी नाभिकों की प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा का मान हमने कैलकुलेट किया आवर्त सारणी में जितने भी तत्व हैं, और, और उसकी द्रव्यमान संख्या के साथ उसका ग्राफ खींचा। मतलब प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा और द्रव्यमान संख्या के बीच में हमने यहाँ पे ग्राफ खींचा है। तो देखो ग्राफ जो है ना थोड़ा हॉरिजॉन्टल जो मोड है ना इसमें थोड़ा दिखेगा नहीं, तो इसको हमें वर्टिकल मोड में आपको शो करना पड़ेगा। हाँ, तो देखो यहाँ पे <clears throat> ये जो ग्राफ है, हमने क्या किया, एक्स अक्ष पे तो जितने भी नाभिक हैं उनकी द्रव्यमान संख्या को लिखा और वाई जो एक्सिस है उस पर जितने भी नाभिक हैं उनकी प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा को डिनोट किया, किसमें, मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। तो जो ग्राफ जो था वो कुछ इस प्रकार से आया था हमारा कि A is less than twenty, इसका मतलब है कि वे नाभिक जिनकी द्रव्यमान संख्या 20 से कम है उनके लिए हमने अचानक देखा कि मतलब जो पीक है ना वो जो द्र, जो प्रति न्यूक्लियॉन जो बंधन ऊर्जा का मान है वो द्रव्यमान संख्या बढ़ने के साथ एकदम तेज़ी से बढ़ता हुआ मिलता है और उसमें भी मतलब बीच बीच में पीक आती हैं। उसके बाद में जैसे ही द्रव्यमान संख्या 20 से ज़्यादा हो जाती है जो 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 तो जो प्रति न्यूक्लियॉन जो बंधन जो ऊर्जा है वो एकदिष्ट रूप से बढ़ती है और ए बराबर 56 पर, मतलब जब द्रव्यमान संख्या छप्पन हो जाती है तो प्रति न्यूक्लियॉन जो बंधन ऊर्जा का जो मान है वो अधिकतम 8.8 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है। उसके बाद में प्रति न्यूक्लियॉन जो बंधन ऊर्जा का जो मान है वो धीरे धीरे घटने लगता है, लेकिन इतना भी नहीं घटता कि जीरो हो जाए। तो ये जो आपको ग्राफ दिख रहा है इसमें जैसा दिख रहा है वैसा ही हम लिखेंगे यहाँ पे, वैसा ही हम यहाँ पे लिखेंगे। तो देखो इसकी पहली विशेषता क्या हो सकती है, जैसे एक बार जैसा हम सोचते हैं, एक बार ग्राफ के बारे में बहुत डिटेल से देखते हैं। देखो ए बराबर 56 मतलब फेरस एफ फिफ्टी सिक्स जो है यहाँ पे, इसकी जो प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा सबसे ज़्यादा है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमने आपको बताया था कि जिसकी प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा अधिक होगी वह नाभिक क्या होगा, उतना ही ज़्यादा स्थायी होगा। तो हम कह सकते हैं कि जो आवर्त सारणी है उसमें एफ फिफ्टी सिक्स जो नाभिक है वो क्या है, sorry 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 F fifty six जो नाभिक है वो नाभिक क्या है, सबसे ज़्यादा स्टेबल है। और इसकी जो एनर्जी कितनी हमें मिलती है, eight point आठ, eight point eight mega electron volt. पहली बात हमने मतलब ग्राफ को देख के ये निकाली है। दूसरी बात हम देखते हैं कि जिनकी द्रव्यमान संख्या, वे नाभिक जिनकी द्रव्यमान संख्या 20 से कम है उनके लिए देखो हम यहाँ पे देखते हैं कि पहले प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा एकदम से बढ़ती है, फिर उसमें बीच बीच में पीक आते हैं, उसके बाद में यहाँ से एकदिष्ट रूप से बढ़ती है। तो जिनकी द्रव्यमान संख्या 20 से कम है उनकी जो प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा तेज़ी से बढ़ती है और उसके बाद में मतलब धीरे धीरे घटती है, ए बराबर 56 पे मैक्सिमम हो जाती है। तो मतलब देखो सारा जो ग्राफ में हमें दिख रहा है ना वही सारा हम यहाँ पे नोट डाउन करेंगे, मतलब यहाँ पे लिखेंगे। तो कोई भी हम यहाँ पे रॉकेट साइंस नहीं है, जैसा दिखेगा वैसा लिखेंगे हम। तो देखो सबसे पहले हम बता दें, हमने जो ग्राफ खींचा है वो प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा और द्रव्यमान संख्या के बीच में खींचा है। उसके बाद में देखो ग्राफ आपको समझा समझा ही दिया कि आपको क्या करना है। एक्स अक्ष पे तो लेना है आपको द्रव्यमान संख्या और वाई जो एक्सिस है उस पर क्या लेना है आपको प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा। उसके बाद में जो ग्राफ आपने खींच दिया, ये मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट ग्राफ है, आपको मतलब इसको प्रैक्टिस भी करना है कि कैसे ग्राफ खींचा गया है। तो देखो जो ग्राफ में हमने दिखा वैसा ही हम यहाँ पे लिखेंगे। तो पहली जो विशेषता है ग्राफ की वो है कि प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा का मान, प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा का मान प्रारंभ में द्रव्यमान संख्या, प्रारंभ में द्रव्यमान संख्या A is less than twenty, मतलब जिनकी द्रव्यमान संख्या 20 से कम है ऐसे नाभिकों के लिए द्रव्यमान संख्या बढ़ने के साथ साथ तेज़ी से बढ़ता है। वो तो दिख रहा है कि क्योंकि ग्राफ एकदम से चढ़ रहा है, फिर धीरे धीरे उसमें पीक बन रही है, उसके बाद में धीरे बढ़ तो रहा है लेकिन धीरे बढ़ रहा है कि प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा का मान प्रारंभ में द्रव्यमान संख्या बढ़ने के साथ साथ तेज़ी से बढ़ता है, इसके बाद में क्या होता है धीरे धीरे वृद्धि होती है। और ए बराबर 56 पर प्रति न्यूक्लियॉन जो बंधन ऊर्जा का जो मान है वह अधिकतम 8.8 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट हो जाता है। अतः हम कह सकते हैं कि एफ फिफ्टी सिक्स जो नाभिक है वो सबसे स्थायी नाभिक है। और इसके बाद में लिखा है कि ए बराबर A is greater than fifty six, मतलब वे नाभिक जिनकी द्रव्यमान संख्या एक सौ सॉरी वे नाभिक जिनकी द्रव्यमान संख्या छप्पन से ज़्यादा है उनकी जो प्रति न्यूक्लियॉन जो बंधन ऊर्जा है वो एक दिश रूप से कम होती है, मतलब उसके बाद में ग्राफ में नीचे आता है। देखो ये यहाँ पे देखो 56 पे मैक्सिमम है, उसके बाद में ग्राफ घट ही तो रहा है, 56 से पहले बढ़ रहा है। और A is less than twenty से देखो यहाँ पे एकदम से बढ़ता है, फिर यहाँ पे पीक आती है। तो ये तो इसका पहला कंक्लूजन हो गया। उसके बाद में दूसरी बात देखते हैं, वे हल्के नाभिक, हल्के नाभिक कौन से हैं जिनकी द्रव्यमान संख्या 20 से कम है, जिनकी वे हल्के नाभिक मतलब A is less than twenty जिनकी द्रव्यमान संख्या चार का पूर्ण गुणज है, मतलब जिनकी द्रव्यमान संख्या चार का पूर्ण गुणज है। चार का पूर्ण गुणज कैसे? जैसे टू एच ई फोर हो गया, फोर बी एट हो गया, ओ एट सिक्सटीन हो गया। ये जो नाभिक हैं वाले नाभिक में प्रति न्यूक्लियॉन जो बंधन ऊर्जा का जो मान है वो अपने समीप के नाभिकों की तुलना में अधिक होता है। मतलब वे नाभिक जिनकी द्रव्यमान जो संख्या है वो चार का पूर्ण गुणज के रूप में है, जैसे चार आठ सोलह बीस, तो उनकी जो प्रति न्यूक्लियॉन जो बंधन ऊर्जा है वो अपने समीप के नाभिकों की तुलना में अधिक है। जब प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा अपने समीप के नाभिकों की तुलना में अधिक है, इसका मतलब क्या हुआ कि वो जो नाभिक हैं वो अपने जो पड़ोसी जो नाभिक हैं उनकी तुलना में ज़्यादा स्टेबल हैं, क्योंकि हमने आपको पहले भी बताया है कि जिनकी प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा ज़्यादा होगी वो ज़्यादा स्टेबल होंगे। अर्थात ये नाभिक अपने आसपास के नाभिकों की तुलना में अधिक स्थायी होते हैं। तो ये इसका दूसरा पॉइंट हो गया। जैसा दिखेगा वैसा लिखेंगे। अब तीसरा कंक्लूजन क्या है, देखो यहाँ पे एक चमत्कार होता है। जब हम ग्राफ खींचते हैं, एक्स अक्ष पे लेते हैं द्रव्यमान संख्या और वाई अक्ष पे लेते हैं प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा, तो यहाँ पे एक चमत्कार होता है। वो चमत्कार क्या होता है कि जब किसी नाभिक की प्रोटॉन या न्यूट्रॉन की संख्या दो आठ बीस अट्ठाईस पचास बयासी एक सौ छब्बीस के बराबर होती है, मतलब जब किसी नाभिक की प्रोटॉन या न्यूट्रॉन की जो संख्या है वो कितनी होनी चाहिए, देखो या तो न्यूट्रॉन की संख्या या प्रोटॉन की संख्या कितनी होनी चाहिए, दो आठ बीस अट्ठाईस पचास बयासी एक सौ छब्बीस, या न्यूट्रॉन के लिए भी यही दो आठ बीस अट्ठाईस पचास बयासी, दो आठ बीस अट्ठाईस पचास बयासी एक सौ छब्बीस। तो जब किसी नाभिक की प्रोटॉन या न्यूट्रॉन की संख्या दो आठ बीस अट्ठाईस पचास बयासी एक सौ छब्बीस के बराबर होती है तो ये नाभिक जो होते हैं ना उच्च स्थायित्व को दर्शाते हैं, उच्च स्थायी उच्च स्थायित्व को दर्शाते हैं। मतलब जिन नाभिकों की न्यूट्रॉन या प्रोटॉन की संख्या दो आठ बीस अट्ठाईस पचास बयासी एक सौ छब्बीस के बराबर होती है या प्रोटॉन की संख्या दो आठ बीस अट्ठाईस पचास बयासी एक सौ छब्बीस के बराबर होती है तो वो नाभिक क्या होते हैं, हाईली स्टेबल होते हैं। इसीलिए ये जो नंबर है इस नंबर को हमने बोल दिया मैजिक नंबर। तो ये संख्याएं मैजिक संख्या कहलाती हैं या मैजिक नंबर कहलाते हैं। देखो ये तो चमत्कार हो गया, इसलिए इनको मैजिक बोला है। मैजिक मतलब होता है जादुई संख्याएं। अब ये क्यों होता है, इसके लिए हमने नाभिक के विभिन्न मॉडल पढ़ेंगे। लिक्विड ड्रॉप मॉडल है, सेल मॉडल है, कलेक्टिव मॉडल है, बहुत सारे न्यूक्लियर मॉडल हैं। तो लिक्विड ड्रॉप मॉडल जो है वो मैजिक नंबर को एक्सप्लेन नहीं कर पाया जाए कर पाएगा तो वो थ्योरी फेल हो जाएगी। उसके बाद में जो है जो सेल मॉडल है वो मैजिक नंबर की एक्सप्लेन सक्सेसफुली कर पाएगा तो वहाँ पे वो थ्योरी क्या हो जाएगी, सफल हो जाएगी। उसके भी कुछ ड्रॉबैक होंगे, वो हम वहाँ पे देखेंगे। पहले हम यहाँ पे बात करेंगे ग्राफ के बारे में। तो जिन नाभिकों की प्रोटॉन या न्यूट्रॉन की जो संख्या है वो दो, आठ, बीस, अट्ठाईस, पचास, बयासी, एक सौ छब्बीस के बराबर होती है, वो नाभिक क्या होते हैं, उच्च स्थायित्व को दर्शाते हैं और ये संख्याएं क्या कहलाती है, मैजिक संख्याएं कहलाती है। उसके बाद में चौथी सी जो विशेषता है, यदि किसी नाभिक में प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन, यदि किसी नाभिक में प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन दोनों ही संख्याएं मैजिक हो तो ये तब नाभिक अति उच्च स्थायित्व, ये तो भाई सोने पे सुहागा हो गया कि न्यूट्रॉन के पास भी मैजिक नंबर है और प्रोटॉन के पास भी मैजिक है, कि एक के पास होता है तो ही नाभिक बहुत ज़्यादा स्टेबल हो जाता है, और अगर दोनों के पास हो गया तो वो तो सोने पे सुहागा हो गया। तो ऐसे जो नाभिक होते हैं वो हाईली स्टेबल होते हैं। ऐसे जो नाभिक होते हैं वो क्या होते हैं, हाईली स्टेबल होते हैं। उसके बाद में हम देखते हैं कि बहुत हल्के नाभिक जैसे A is less than twenty और बहुत भारी नाभिक A is greater than one fifty, मतलब जिनकी द्रव्यमान संख्या एक सौ पचास से अधिक हो, कि बंधन ऊर्जा जो न्यूक्लियॉन की प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा क्रम के नाभिकों, मध्य क्रम के जो नाभिक है ना, उनकी तुलना में कम होती है। देखो ग्राफ से ही दिख रहा है कि बीच में तो इसके देखो ये इधर के जो न्यूक्लियॉन्स हैं, इधर भी प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा कम है, इधर भी कम है, तो मतलब इनकी तो बंधन ऊर्जा कम है और ये बीच का जो न्यूक्लियॉन है, मध्य क्रम के जो न्यूक्लियॉन्स हैं, इनकी प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा ज़्यादा है। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जिनकी हल्के नाभिक हैं वो भी कम स्थायी हैं और जो बाहरी नाभिक हैं वो भी कम स्थायी हैं, जो बीच के नाभिक हैं वो हाईली स्टेबल हैं। तो वही बात यहाँ पे बता रहा है कि बहुत हल्के नाभिक A is less than twenty तथा बहुत भारी नाभिक A is greater than one fifty की प्रति न्यूक्लियॉन जो बंधन ऊर्जा है वो मध्य क्रम के नाभिकों की तुलना में कम होती है। अतः अब कोई भी आदमी जो है वो क्या होना चाहता है, स्टेबल होना चाहता है, वैसे ही नाभिक भी क्या होना चाहता है, स्टेबल होना चाहता है। तो अतः अतः किसी विधि से, कोई भी विधि लगाओ आप, नाभिक जैसे यूरेनियम बानवे दो सौ पैंतीस है, कि न्यूट्रॉन की बौछार द्वारा मध्य संख्या वाले नाभिकों में विखंडित कर दें। मतलब कोई बहुत भारी नाभिक हो गया यूरेनियम बानवे दो सौ पैंतीस, अब अगर इस पर न्यूट्रॉन की बौछार करें तो ये जो नाभिक है ये मध्य जो द्रव्यमान संख्या वाले नाभिकों में क्या हो जाएगा, विखंडित कर दें तो इनकी प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा का मान बढ़ जाएगा, क्योंकि बीच के नाभिकों की तो प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा का मान ज़्यादा ही होता है, मान बढ़ जाएगा और ये नाभिक क्या होगा, स्थायित्व को प्राप्त करेंगे। ये बात आपको इस समझ में आई होगी। ये ऐसे कहना चाह रहा है कि जैसे बहुत भारी नाभिक है, जैसे यूरेनियम बानवे दो सौ पैंतीस, अब आप इस पे न्यूट्रॉन की बौछार करो तो ये दो हल्के नाभिकों में टूट जाएगा। हल्के नाभिक मतलब जो मध्य क्रम में जो नाभिक हैं, जैसे फेरस के आसपास वाले, जब उसमें टूट जाएगा तो मध्य क्रम के नाभिकों में टूट जाएगा तो ये इसकी प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा का मान क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि बीच वाले जो नाभिक होते हैं उनकी प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा का मान तो ज़्यादा ही होता है। तो ये जो टूटने के बाद में जो दो नाभिक बनेंगे ये क्या होंगे, स्टेबल होंगे as compare to this nuclei. तो क्या करेंगे, कोई भी बड़ा नाभिक आपको दे दिया, बोले भाई इसको तो स्टेबल करवाना है, तो आप क्या करोगे, उस पर न्यूट्रॉन की बौछार करो, उसको दो हल्के नाभिकों में तोड़ लो, तो जो बाद में जो नाभिक बनेंगे दो हल्के, वो क्या होंगे, स्टेबल होंगे। इसी प्रकार अब देखो जो हल्के नाभिक है ना वो भी कम स्टेबल है, तो हम क्या करेंगे, दो नाभिकों को मर्ज करके एक बड़ा नाभिक बना लेंगे। अब इतना भी बड़ा नहीं बनाना है कि जैसे यूरेनियम बानवे दो सौ पैंतीस, वो तो खुद ही अनस्टेबल है, मतलब ये इसकी जो द्रव्यमान संख्या है जो ना बीच वाले जो नाभिक होते हैं ना उनकी द्रव्यमान संख्या के बराबर हो जाए लगभग, तो वो नाभिक भी क्या होता है, स्टेबल होते हैं। तभी तो आपको पता होगा कि दो हाइड्रोजन जो नाभिक हैं one H one, one H one plus one H one, ये बनाते हैं, one H two plus one H two कर लो तो two H E four helium बनाते हैं जो स्टेबल है। क्यों है? क्योंकि इसके पास मैजिक नंबर है। तभी तो दो हल्के नाभिक मिलकर एक बड़ा नाभिक बनाएं, भारी नाभिक बनाते हैं। तो वो क्यों बनाते हैं? क्योंकि उनको भी स्टेबिलिटी चाहिए। यहाँ पे देखो, यहाँ पे लिखा है कि इसी प्रकार दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक बहुत हल्के नाभिकों को संयुक्त कर दें तो इनकी प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा का मान भी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, और ये नाभिक क्या होगा, स्थायित्व को प्राप्त करेंगे। ये बात है कि दो हल्के नाभिकों को जोड़ दें मर्ज कर दें तो इनकी बंधन ऊर्जा का मान भी बढ़ जाएगा, जिससे ये भी क्या होंगे, स्थायित्व को प्राप्त करेंगे। तो नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे पैकिंग फ्रैक्शन या संकुलन गुणांक। तो आज के लिए इतना ही। यदि आपसे यदि आपने हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो, जिससे आपको हमारे आने वाले जो जितने भी जो वीडियोज़ हैं उनका आपको बेनिफिट मिले, और अपने दोस्तों को भी बताएं, ताकि ये जो वीडियो लेक्चर जो सीरीज़ है इसका जो बेनिफिट है वो अधिक से अधिक लोगों को मिल सके। तो जब तक तब तक के लिए नमस्कार, जब तक हमारा नेक्स्ट वीडियो न आ जाए।